Hello friends, welcoming you all to AYAKSHAM Physio. मैं डॉक्टर भावना मंगला। आज हम बात करेंगे Varicose Vein के बारे में। Varicose Vein को हम वेरिकोसाइटिस भी कहते हैं, जिसमें जो वेन्स होती हैं वो एनलार्ज, डायलेटेड और ब्लड से ओवरफिल हो जाती हैं। ये टिपिकली आपको स्वेलन रेज मिलेंगी, that is उभरी हुई दिखेंगी, और इसका कलर जो होता है वो नीला यानी कि ब्लूइश, पर्पल और रेड कलर भी हो सकती है, और ये बहुत ज़्यादा पेनफुल होती है। पेशेंट को बहुत ज़्यादा देर खड़ा रहना बहुत मुश्किल हो जाता है और ये जनरली आपको पैरों में मिलती है। इसके कॉजेज़ क्या होते हैं, तो पैरों में आपको पता है एक वॉल्व होता है जो आपके पैरों से ब्लड को आपके हार्ट तक लेकर जाने में मदद करता है। जब वो वॉल्व फेल हो जाता है तो आपका जो ब्लड है वो हार्ट तक नहीं जा पाता है और ग्रेविटी के थ्रू वो पैरों में इकट्ठा होता जाता है। इसके रीजंस क्या हो सकते हैं? ये आपको प्रेगनेंसी के बाद हो सकता है, मीनोपॉज में हो सकता है, अगर आपकी उम्र 50 से ज़्यादा है तो आपको हो सकता है, बहुत देर तक खड़े रहना, ओबेसिटी और फैमिली हिस्ट्री में भी हो सकता है। मेल्स और फीमेल्स किसी को भी हो सकता है। इसके सिम्टम्स क्या-क्या हैं, तो ये आपको स-, बहुत इजीली विजिबल होता है। स्पाइडर लेग की तरह लगता है, पेन होता है, स्वेलिंग होती है, हैवीनेस होती है, एकीनेस होती है और ये वेन्स के अराउंड आपको पेन लगता है। कुछ केसेस में स्वेलिंग के साथ डिस्कलरेशन और अल्सर्स भी हो सकते हैं। इसमें लाइफस्टाइल चेंज करना इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा देर तक खड़ा नहीं रहना है, अपना वज़न कम करना है या हेल्दी वेट को मेंटेन करके रखना है, एक्सरसाइज करनी है जैसे कि सर्कुलेशन मेंटेन रहे और कंप्रेशन स्टॉकिंग्स वेयर करना है। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। सोते समय ध्यान रखना है कि आपके जो पैर हैं उसका लेवल आपके हाथ से ऊपर रहे, जिससे कि आपका ब्लड सर्कुलेशन जो है पैरों से आपके हाथ तक आराम से हो जाए। इससे आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा आपके पैरों में, क्योंकि ब्लड का सर्कुलेशन हार्ट तक डायरेक्ट हो जाएगा। एक्सरसाइजेज आप कर सकते हैं जिसमें आपका ब्लड सर्कुलेशन अगेन आपके पैरों से हाथ तक आराम से आ जाए, जैसे कि बाइसिकल क्रंचेस, साइकिलिंग, उत्पद आसन और एंकल पाम्स या हील रेजेस। अगर आप और कोई एक्सरसाइज जानना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। प्रिवेंशन में आपको, आपको सिट्रस फ्रूट्स खा सकते हैं, जैसे कि आपकी फटीग में रिलीफ आए। कोई भी चीज़ जिससे इन्फ्लेमेशन हो, जैसे कि रेड मीट या स्पाइसी फूड को अवॉइड करें, रिगरस एक्सरसाइज ना करें, प्रॉपरली सोएं और फ्रेश फ्रूट्स खाएं और बहुत ज़्यादा पानी पिएं, क्योंकि डिहाइड्रेशन से आपके सिम्टम्स एग्रावेट हो सकते हैं। Ayurvedic herbs will definitely going to help you, जैसे कि त्रिफला, जिंजर, गार्लिक, अश्वगंधा, ब्राह्मी। अगर आप इनमें से कोई भी हर्ब लेना चाहते हैं, अपने Varicose Vein के लिए आप ट्रीटमेंट जानना चाहते हैं, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.